इस सभा के यहां से संचालन कर रहे हैं स्रीबाल मकुन साय जी और स्री योगेंदर परताप शिंग जी महीरवी जी और दुमका जिला से वहां जो प्रमुख रोप से जो सभी प्रमुख कार करता है जिसे वहां के जिला द्याच स्री निवास मंडल जी वहां से सांसद स्री शुनिल सोरें जी जिला के संजोजक गौरब कंता जी और काचकरम प्रभारी पिंटु अगरवाल जी और वहां पर पूर मंत्री और दुमकाशे पूर विदायक स्री मत्य लुईश मारंडी जी स्री विनो सर्मा जी और वहां तमाम जो पारटी के प्रमुख कार्ज करता है शुब लोग वपस्थी थे और आप सब जुड़े हुए हैं सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को अपनी होर से धन्यवाद देता हूँ नमश्कार करता हूँ जो आर करता हूँ कि आज इस वर्च्वल रैली में आप सब लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं हम सब लोगों के लिए साथ एक नया प्रियोग है और जिस प्रकार से पिछले मार्च के आखरी शप्ता से जो लॉगड़ाउन हुआ है अप्रील में समाप्त हो गया और यह जून के आज 11 तारीक है यानि लबनी समय तक सब लोग अपने अपनी जगा पर अपने अपनी घरों पर और अपनी अपनी छेत्रों में सोशल दिस्टेंसिंग को मैंटन करते हुए समाज की सेवा में सब लोग लगे हुए और कहीं एक जगा लोगों को इकठा करना वुशित नहीं है सरकार के और से आप सब ने देखा होगा जिस करकार से बजार, दुकान यहां तक की धार्मी का स्थल्मी बंद है इस मिच में बहुत से पर्वतेवार हुआ चाहे हिंदो, मुशल्मा, निसाई, शुबों का राव लेकिं सबों ने इस महामारी के कारण सब कुछ अस्तगी तरका है और यह भारत ही नहीं बलके बुरी दुनिया की यही हालत है और हम सब लोग को भी शवापालन करना लेकिन इसी में से पारटी ने तैय किया कि हम अपनी जगा से या अपनी जगा में लोग रहते हैं उनकी आँ तक भी हम अपनी विचारों को पहुचा सकते और उसके लिए इस तकनीक का भी हम सब लोगों प्योग कर रहें और इसलिए आज खुशी हो रही कि आप सब लोग अमारे साथ चुड़े हो तो कि दुमका से हमारा सम्मत पुराना रा है मैं भार भार लोगों से काता हूँ कि अगर बावलाल मारंडी की पहचान कहीं से बनी है तो वो दुमका के धरती से और इसलिए हमारी इच्छा थे कि उश्यमे की विधानसवा सत्र समाप्त होगा और विधानसवा सत्र समाप्त होते अपने विधानसवा धानवार जाकर के गाउं जाकर के और फिर हम दुमका ही पहला पहुँचेंगो और इसके बाद राज के सेज हिस्सों में हम घूमेंगे लेकिन शंभव वो नहीं हो पाया कारण आप सब को पता है कि लॉक्डाउन हो गया कौरोना के कारण तो इसलिए हम चाह करके भी वहां तक नहीं पहुँच पारे और इसलिए आज आज आप सब लोगों से इस तक्णिक के माध्यम से आप सब लोगों के यहां तक अपनी बातों को आप पहुँचा रहे और इसलिए मैं आप सब को अपने होर से आज आप सब लोग चुड़े हो उसके लिए मैं तहें दिल से बदाई देता हूँ साथ ही इस कॉरोना के काल में पारटी के होर से कार्ट करता है जो शेवा का काम किया वो अदपूत है और मैं तो कहूँगा कि भारती जनता पारटी ने इस बात को चरितार्थ किया कि हम राजनिती सिर्फ एमेले एंपी बनने के लिए ही नहीं करते है यज मात्र सरकार बनाने के लिए ही नहीं करते है राजनिती हमारे लिए समाज सेवा का एक माथ्यम है और इसको इस विशम परिस्थिती में कार्ज करता है नहीं इसको आगे पढ़ करके काम कि और आज मैं कहा सकता हूँ कि इस देश में और प्रदेश में भी पारटी का कार्ज करता है अपने सामर्थ से भी अधिक पड़ चड़ करके लोगों ने काम किया समाज के लिए काम किया जगा जगा पर लोगों ने भोजन बना करके लोग खिला अभी भी लोग जगा जगा पर खिला रहे कहीं वो शंबव नहीं हो पाया तो फिर पैकेट बना करके सुखा आनाज जौरत मंद लोगों के बीच में भी लोगों ने बाटने का काम के और मुझे आज खुशी हो रही है जान करके कि दुमका विधानसवा छेत्र में भी वहां की कार्ज करता उस विधानसवा छेत्र के और विशेश रूप से वहां पौर विधायक लुईश मारंडे जी शबों ने मिल करके उस विधानसवा छेत्र में भी लगबख छे हजार करेब लोगों के बीच में मोदी आहार यानि रासन को बाटा के यह बहुत बड़ी कोई छोटा मोटा काम नहीं है अपने और से हिकटा करके अपने जेव से भी कुछ निकाल करके और हमें उन लोगों की हां तक पहुचाना वास्तों में लोग चाउरत मन देए हम सिर्फ सरकार के भरों से ही बैठे नहीं रहे अपने कार्ज करता अपने ओर से भी लोग निकले अब वहाँ ये भी पता चला कि 2000 करीब हो समय माक्ष तो सब जगा मिल नहीं रहाता बन भी नहीं रहाता तो गंशा का भी लोगों नहीं होफियोग की और हाट में भी जा करके उन लोगों को गंशा उपलप्त कराएं और वैसे ही बाद में माक्ष का भी वित्रन अभी भी है जो जुआ है जो हमें जानकारी मिली है वो लगबख साथ हजार से अधिक की संख्या में उसका भी वित्रन हुआ है लोगों के बीच में यह अपने आपने फिर हाइवे में जहां लोग दोर दराज में रहते थे उनको जो छटपटाट होती है अपनी घर जाने को तो गाड़ी की लोगों ने पृतिशा नहीं की दूर दूर से हजारों किलोमेटर, दो हजार किलोमेटर पैदल चल करके साइकिल से चल करके और जब ऐसे लोग चलने लगे उनके तकलीव को देख करके पारटी की ओर से आदिस हुआ कि हमें उन लोगों को भी अनाजू पुलब्द कराना भोजन, पानी, दवा यहनी पैर में चपल नहीं तो वो भी हमें उपलब्द कराना और इस काम में पूरे पुरे प्रदेश में भी कार करता लगे और प्रदेश के साथ साथ दूमका जिला में भी आईवे में भी लगबक सुल्ला सोसे अधीक लोगों को वहां भी भोजन पहुचाएगे, पानी उपलब्द कराएगे तो यह एक एहतियासी कम आप सब लोगों ने किया उस विदान सब छेतर के कार करता ने किया उसके लिए मैं आप सभी कार करता हूँ को अपने और से, भारटे की और से बहुत-बहुत बधाईर, बहुत-बहुत मैं धंजवात देना चाहता हूँ और मैं इसी प्रकार से जब कभी भी इस प्रकार की आपदा हो तो हमें कठनायों में भी हमें समाज के लिए, लोगों के लिए हमें आगे आना चाहिए और आप सब लोगों ने इसको चारितार्त किया है इसके लिए आप सब लोगों भी हम महार बहुत बथाई देते हैं और उसके सलसर्द में जारकंड पुरदेस में भी पूरी राच में जो अपने कारकरता ने जो काम किया ज़ाएं 24 मार्श से लेकर के 31 में के बीश में जो 12,74,000 भोजन की पैकेट 12,74,000 लोगों को उब्लब्द कराए गई जब जो आकड़ा प्राप्त हुए बहुत से तो ऐसी है कि अपने लोग भी स्वहिंसवी संगड़नों के साथ मिल करके लोगों ने काम किया उसकी आकड़ा इसमें काम कि यह कोई छोटा मोटा काम नहीं है फिर लोगडाउन के दर्म्याने 27 लाग से अधिक लोगों के बीश में रासन बाटा गया जो लोगों को पैक रासन की पैकेट बाटा गया तो यह अपने आप में बड़ा सरहनी एक काम है और प्यम केर फंड में भी पूरे छार प्रदेश में शड़े 42 लाख कार्ट करतार समर्थकों ने प्यम केर फंड में भी पैसे एक दान केशा योग दिया और उसमें भी इस जार खंड प्रदेश से पांच करोड के करीब रोपया एकठे हुए और प्यम केर खंड में गया है यह योगदान है अभी भी लोग ही नहीं है मैं एमपी बरने के लिए ही नहीं करते हैं हम राजनिती करते हैं तो समाज के लिए करते हैं समाज की सेवा के लिए करते हैं और इस आपदा की घड़ी में भारती जनता पार्टी के एक-एक कार्ट करताओं ने इस काम को कर दिखाया और इसके लिए पूरे देश में भी भार्ति जनता पार्टि के कार्टम करता हुने एश कंग किया और आघ भी काम कर रहें कल भी एक जगह गए थे तो वहां काफी तराद मेरासन की वित्र नुवा ते रहें ऊसक्तम करें making दोस्ता उन आखरतें बारने कर दोस्ते ने क्या कै humor दोसेगा मिलतें मुदि जी के नेत्वित में दूसरी बार जब सरकार बनी तुन्होंने एक साल में क्या क्या काम किया उस काम के संदर में पारटी के और से प्रधान मंत्री जी के और से पत्रक बनाए आप सब लोगों क्या पहुंस किया होगा और साथ में एक करोना से निपटने के लिए हमें क्या क्या साउधानी बढ़त भीड में नहीं एक साथ दो लोग जाए और परिवार में जा करके मिल करके पत्रक हम सब लोगे तक कि वो लोग जान सके उनको हम जान पढ़वाएंगे लेकिन उसके लिए तो एक लंबी फेहरीश्त है मैं इतनी लंबी तो आपके समझ को हों तो कोई मतलब नहीं आप सब के कहाँ भी पत्रक पहुंचेगे जब पहुंच भी गया है तो आप माधना भी कल सुरो वाराँची में हों आप सब लोग वहां किये होंगे तो आप सब लोग उस पत्रक को पढ़ deferyi मैं उसको पढ़ाना नहीं चाहता उसको मैं बताना नहीं स्रीप मैं इतना ही का रहा हूं कि हमें पारट के उरसे जो तै हुआ है उस काजकरम को हम सब लोगों को सफल करना है हमें वह टोली में और तो अपनी कार्ध करताओं से यह एक एक परिवार किया जए और उन परिवार को तो बिल्कुल ही नहीं छोड़े, जो हमारे साथ चुड़े हुए, जो अपने साथ चुड़े हुए, हम सब लोगों को जिल लोगों ने साथ दिया है, उन लोगों की हाँ जा जा करके घर में एक एक पत्रक पहुंचा, इस दुख के गड़ी में भी उनके वी जाएंगे, और ह आपको घर-घर जा करके उस पत्रक को पहुंचाना है, उनके धर्द, उनके तकलीर को भी हमें समझनी है, और फिर उनसे यह भी आग्रह करना है, कि इस करोना के से कैसे लड़ाई हम लड़ेंगे, जो प्रधान मंत्री जिने बार-बार कहा कि दो गाज की दूरी हमें बनाए रखना है जीवन जीने के लिए, अपने को भी बचना है, परिवार को भी बचाना है, समाज को भी बचाना है, हमें इन सारे चीजों को बता है, अनावश्य ग्रोप से लोग गोमते नहीं रहें, अगर कोई गोम रहे हैं, अगर चोहरत ही हुआ कहीं कोई निकल रहे हैं बार तो जो एक guideline दिया गया है कि कम से कम Marks पहान करके फिर cover लगा करके और उसके साथ साथ अगर यो नहीं तो पिर गमछा भी ले कर सकते हैं हमारी माँ बहने हैं उनके बास भी पलू होता है इसको बोलते हैं कि पट्टा उसको भी बांध करके यानि जो उनके शुविदा लेकिन हमें उसको चेहरा ढाग करके ही हमें चलना है इसको चोकि इसका भी तक कोई दवा नहीं बना है आज इतनी भी देश दुनिया की जो बड़े-बड़े scientist है या दुनिया के जो विक्सिर देश है उसको भी उन्हें यहीं अपनाया है और जब तक ही धवा नहीं चुकिए तुरंस समाप्त होने वाला बिमारी नहीं है और हमें लगता है जिस धंग से जारखड में हमारे बाई बंदू जो बाहर काम करते थे वो वापस आए हैं और आप जांश हो रही है तो आप सब ने देखा कि लगातार करोना के जो मरीज है पोजेटिव है बढ़ते जारा है संख्या उसकी उत्रोतर पढ़ रही है तो हम इसको ऐसा नहीं सोचे कि सब समाप्त होगी बलकि यह और बढ़ रहा है तो हमें साउधानी बहरते हैं सरकार क्यों निर्देशों का भी ध्यान रखना और साथ साथ में आपको सब से काराओं गाओं घरों में भी जाएंगे जो करोना से जो फिडित है या कोई लच्छन दिखाए पड़ी तो निस्चित रुप से अस्पतालों के आंता गाउक्टर के आता है उनको हम चरूर पांचाओं उनके टेस्ट हो जाए ताकि उनको भी कारण्टाइन के आ जा सके और अधिक विमारी का प्रशार नहीं हो सके रोक थाम के लिए हम सब को भी सावधानी बरतनी है नहीं तो कहा जाता है नहीं गाड़ी के पीछे लिखा वह अभी रहता है सावधानी हटी दूर घटा घटी तो हमें सावधान रहना है तभी हम इस करोना को हरा सकते तो हमें लगा कि मैं आपको यह संदेश भी इसके पत्रक भी चोटा-चोटा बना हुआ है आप उस पत्रक को ले करके ज बलकि 2014 में बनी और ये पहली दफ़ा भारत की इतिहास में है कि कोई गैर कॉंगरिसी सरकार पहली दफ़ा दुबारा पुर महमत की सरकार बनी और पिछले बार की तुल्ला में अधिक सीटे लाकर के फिर से मोधिजी के नेत्वित में सरकार बनी या अपने आप में भारत में एक बड़ा एहतिहासिक का ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था और इसलिए अगर यह संभाव इसलिए हो पाया जो कि आज देश की जहनता का मोधिजी के ओपर जो विश्वास है भरोसा है जो आस्था है उश्वास और विश्वास और भरोसा ऐसा कुछ नहीं पैदा होता है 34 करोड से अधिक लोगों की खाता खुलवाई बैंकों से लोगों को जोड़ा जो आज तक इस देश की इतिहास में कभी हुआ नहीं था लेकिन देश के प्रधान मंत्री बनते ही 2014 में इस काम को इनुने कर डाला और आज उसका बड़ा परिनाम भी देखने को मिला मैं तो कभी लोगों से का करता हूं पता नहीं होदी जी को साथ पता था कि 2019 में संकट आने वाला है उस समय तो लोग मजा कोड़ाते थे कि वह इतना खाता खुलवा दिये पैसे ही सब लोगों के ठक लिये लगिन आज क्या है आप उनी खातों में देश के प्रधान मंत्री जी ने जब ये लॉक्डाउन हुआ तो उन खाजान धन के खातों में आब वो पैसे बेज रहे हैं डारेट पैसे बेज रहे हैं कि इस प्रकार से पैसे आ रहे हैं सब माँ वहने बैंकों में लाइन लगे हुए लोग निकाल रहे हैं यानि इस संकट की घड़ी में उस खाता की पारिना 2019 के बाद ये लॉक टाउन के समय साफ दीख रहा है और इतना ही नहीं नौ करोड से अधीक क्या करते हैं जो गरीब है एलपीजी जो गैस सिलिंडर है वो गरीबों को उपलब्द करें हुजाला योजना केता है इस पार जब यह हुआ तो उसमें भी फिरी तिन तिन के यह क्या को करते हैं सिलैंडर लए यह कोई नगता काम नहीं है कोई शरारण नहीं प्रकार से कावें बिजल Bridge पहुंचान अब आँसे गावें जार्खन में भी छुटा हुआ था लेकिन आज अधीकांस गावें बिजलिं होज गई है ठीके थोड़ी समस्या होगी कि पोर्ण तरह से बिजली नहीं रहती है लेकिन इस काम को भी किया और इतना ही नहीं देश के शुरच्छा को भी मौदी जीने मस्पूत किया देश में पहले आतंकवादी हमले होते थे बड़े-बड़े हमले होते थे आतंकवादी कहीं भी गोश करके मारते थे और हम कुछ कर नहीं पाते थे लेकिन मोधी जी के काल में आप सब को ध्यान में होगा पुल्वामा की गटना हुड़ी की गटना किसे से चुपा हुआ नहीं है जब उल्वामा में और वूरी में जब आतंक वादियों ने जब वहाँ गटना की सियर्पियेप के जवानों को मार गिरा है उसके बाद हियर स्ट्राइक हुआ सरजी का भी स्ट्राइक हुआ यहनि भारत की भूमी से रातोराथ पाकिस्तान की धर्ती में जाकर करके वं गिराते नातंक बादियों के ठिकाने उपर अमला करना दुनिया को बता दिया कि हम इसको भरदास्त नहीं करेंगे यह कोई सामायन बाते नहीं है बड़ी बाते थे दुनिया को संदेश दे दिया कि अगर हमारी धर्ती में आ करके आप खून खराबा करेंगे तो हम भी आपके घर में खोश करके आपको हमारेंगे ये दिश की प्रधान मंत्री जी ने इसको कर दिखाया ऐसे इनों ने अनीक काम की One Nation, One Tax का जिसको GST कहते है ये किसी भी बहुत दिनों से चर्चाएं चल रही थी लेकिन किसी ने कोई इसको कर नहीं पाया थी लेकिन दिश की प्रधान मंत्री जी मोधी जी ने इसको कर दिया ये बहुत बड़ी बाते उससे बहुते बेपार में आसान हुआ कारोबार में असान हुआ है उस्मान भारत योजना के तहा देश के पच्चास करोड से अधीक लोगों को स्वस्त भीमा कराएगा तकि पांच लाग रोपिया तक कि वो मुप्त में इलाज करा सके हर इस काम उस काम से अभी तक देश के पठान मंत्रे जिने भी अपनी भास्नों में कहा कि एक करोड सी अधीक लोगों ने उसका लाब उढ़ा चुके है हमें लोगों को जागरूख करना लोगों को बताना कि उसका लाब कैसे मिल सकता है नितिलाया जासकता है उसको और मस्पूत करना उसे होजना तकि इतनी बड़ी आवादी उसे कवर होंगे तो हमें नहीं लगता है कि लोग कोई क्या करते हैं चिकित्सा कि आव हाव में लोग कोई मरेंगे हमें याद है हम तो जानते हैं कि बहुत बड़ी आवादी के पास पैसे नहीं होते थे तो हम भी जब राज में मुख मंत्री बने थे दोस्त समय यहां डेड़ लाग तक की विवस्ता किये थे तो हम इसलिए मैं इस बात को कह रहा हूं कि दिल्ली में हम लोग रहते थे यहां से लोग दिल्ली जा करके इलाज कराने के लिए उनके पास पैसे किया भाव होता था तो हरी समस्या उनके पास होती ते इलाज नहीं करा पाते थे लेकिन देश के प्रण मंत्री जिने उन गरीबों के भी तकलीव को देख करके उन्होंने जो काम कर दिखाया वो किसी से छुपा हुआ नहीं है सुष्ष भारत अभिया ये भी करोडों सोचाला है पूरे देश में बनाएगा जिसमें मावन बहुँ वेडियों के जो हिज़त सम्मान के साथ बोरा सके ये काम कोई छोड़ा मोटा नहीं है बड़ा हैतियासी काम तो बिछले पांच वर्सों में जो इस देश की सरकार ने काम किया मोदी जी ने जो काम किया प्रधान मंत्री बनते हुश्का परिनाम ये हुआ कि 2019 के चुनाओं ने 2014 से भी अधिक सीटें ला करके फिर से एंडिये के नेत्वित में सरकावी मोदी जी के नेत्वित में एंडिये की सरकार फिर से बनी इस देश में और एक साल के अंदर में इस प्रकार से जो काम किया भारती जनता पार्टी ने जन संकाल से भारती जनता भारती का जो को रिसू जिसको कहा सकते है जिनके मांगों को लेकर के देश सोतंत हुआ था उसके बाद कास्मेर का विलाय भारत में हुआ और उस समय भी एक छूट गया गह थे कि वहाँ पर जाने के लिए परमीट लेना पड़ता था और इतना ही नहीं वहाँ भी मुखमंत्री नहीं प्रधान मंत्री कहलाते थे भारत का कानून वहाँ लागू नहीं होता था ऐसी एनिएक भी शंगत्या थी और उसको लेकर कि डाक्टर सेमा प्रसाद मुखर जी जो जनसंग के संस्था पक अध्यस थे उस श्रमें उन्होंने उसका भी रोध किया और नहीं कहा कि एक देश में हम बिना पर्मिट के जाएंगे पर्मिट लेने की शावरत कैसे हो सकती है और उन्होंने फिर जमकास में के और के और उनकी किरबतारी हो गई उनकी जेल में वहीं मिरती हो गई अशले जब कभी भी हम लोग उस समय याद करते हैं हम लोग नारा देते थे जहां बलिदान हुए मुखर जी वो कश्मीर हमारा है फिर हम लोग कहते थे एक देश से एक निशान एक प्रदान एक विदान लेकिन वहाँ दो प्रदान थे उस समय प्रवीट सिस्टम तो उसकाण से समाथ हो गया उसके बाद वहाँ पर दो परदान वहाँ भी परदान मंतरी होते थे वह भी समाथ हो गया पर वहाँ भी मुख मंतरी काला थे लेकिन 376 तर यहाँ की कानून वहाँ लागू नहीं होता- अबुश्का परिनाम वर्सों से उस समय जी समय 370 शंबिदान भी जोड़ा गया था 35 ये जोड़ा गया था उस वक्त तो वो क्या कहते थे कि ग्यांद वो समय नेहरू जी देश के प्रदान मंतरी थे वो कहते थे गीशते गीशते ये समाप्त हो जाए लेकिन गीशते गीशते इस समाप्त नहीं वा बलके और मजबूत हो गया था गीशते गीशते लेकिन मोदी जी ने 19 में सरकार बनाते ही विर से जब 19 में फिर से प्रदान मंतरी बने तो 370 भी समाप्त हो गया 35 ये भी समाप्त हो गया और साथ ही पाकिस्त एकागते हैं जम्मो कास्मिर से लग्दा को अलग करके ओविके नसाशी तराज पड़ा मैं इसलिए इस बात को कहा रहा हूँ चुकि भारती जनता पार्टी का सुरू से हमाँ थी और जब जब भारती जनता पार्टी सत्ता में आई तो आप उजिशन में बैटेंगे लोग इसको मचा कुड़ाते थे कि आप ने कहा था था तीन सो सीतर समाथ करे में क्या होओा आपने तो अभी तक नहीं समाथ किया है अगर तीन सो सतर समाथ किये तो सब लोग चुप हो गए अब सब की बुलती बंद हon गए तो ये एक्तिहासिक निर नहीं था ये साथ दूसरों से ये संभव नहीं हो पा का रहा था अगर ये उसको संभव कर पाया तो देश के प्रधान मंद्री द्रेंदर भौह दिंने udah क्लिए और इसलिए हमें इसको बताना है देश के लोगों को बताना है पिर इतना ही नहीं अजोध्या में राम मंदिर का मामला अजोध्या में राम मंदिर का मामला वर्सों से पड़ा हुआ था लटके हुआ था केस पर वर्सों से चल रहा था और लोग भूशते थे कि वीजेपी गाते है आममंदीर यान जन भूमीब्यारामंदीर बनेगा कब बनेगा, आप तो सत्ता में आए, बना नहीं रहे, आपके हिम्मत नहीं है, तरह तरह की लोग कमेंट करते, सारजनिक मंचों से भी लोगोशना करते थे, लेकिन देश के प्रदानमंत्री जी जब 2019 में फिर से देश के प कामला भी सुप्रीम कोट के पांच जजों के पीठ ने सारु सम्मधी से उसकी फाइसला सुना दी और आप तो राम मंदिर बनाने का मार्ग परसस्त ही नहीं बलकि बनाने का काम भी आप प्रेकरिया में सब चल रहा है यह आयतियासी काम है कुछ छोटा मोटा काम नहीं है किसी संबाव नहीं हुआ था वरसों तर देश के पधान मंत्री नरिंदर मोदी जी ने इस मार्ग को भी परसस्त कर दिया कि भारती जनता पार्टी तो सुरू से ही कह रही थी कि अजुध्या का मामला या तो आपसी विवाद आपसी बादची से हलोगी या फिर आदालत की निर् देशे हाँ पिमामला पूरा हुग गया उसके साथ सा 15 अगहण 1947 को देश आजाध हुआ लेकिन उसके साथ सा देश का विभाजन हुआ पाकिस्तान बना और पाकिस्तान से इक बंगला देस्ट में विवाज़न के समें जो यहां के इंदुबाए थे उस समय वहां पर आज वो उनको वहां से प्रताडित करके उनको भागना पड़ा अपना घर दुवार छोड़ करके भारत में आ करके लोग सरन लिया हुए थे वर्षों से भारती जनता पाटी सुरू से कहते रहे कि जिस जिनम सत्ता में आएंगे हमारी सरकार होगी तो हम उन लोगों को भारत की नागरिकता हम उप्राव में उदिलाएंगे और इसका भी वर्षों से यह वांग थी अब जो 19 में दुबारा देश की सरकार प्रदान मंत्री नरिंदर मोदी जी बने तो इस काम को भी पूरा कर दिया नागरिकता संसोधन विधयक पार्लियमेंट से पारित करके वो कानून बना अब भंगलादेश से पाकिस्तान से अफगानिस्तान से जो भी वहां से हिंदो भाग करके आये थे सीख आये थे, बहुत आये थे, जाइन आये थे, पार्सी आये थे, हिसाय आये थे वह हुई ऐसे ही रहते हैं ते सार नार थे उनको भारत की कोई नागरिकता नहीं थी लेकिन इस एक कानून ने उन सबों को भारत की नागरिकता दिला थे उस कारण से बहुत सारे लोगों को परिशानी हुई बहुत लोग अभी अंदोलन करते बार बार देश के प्रधान मंत्री देश के ग्री मंत्री अमीश सा ने जी भी गोम गोम करके का पारलियमेंट में भी का वही ये जो नागरिक्ता संसोधन विधायक है किसी की नागरिक्ता को लेने वाली ये विधायक नहीं है बलकि नागरिक्ता देने की वाली विधायक है लेकिन इसके बाद भी उसके लोग विरोध कर दे अब विरोध का तो कोई पता नहीं क्यों विरोध कर दे और इसले में कारों की ये बड़ा एतिहासिक काम हुआ है, कोई छोटा मोटा काम नहीं है, ये किसी से कोई संभाव नहीं हो पा रहा था, ये देश के प्रधान मंत्री जेने उस काम को कर दिया मोदी चेले, ये अपना एतिहासिक काम, तेरे तीन तलाग का मामदा, मुशलिम मह हिलाओं को शम्मान दिन, ये कोई किसी और से संभाव नहीं हो सकता, आप याद कर ये उस चोरासी में जब देश के प्रधान मंत्री राजिव गांदी बने थे, उस समय भी सहबानों का मामला हुआ था, और आज इतने सीटों से जीत करके मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बने, उस से कहीं अधिक सीटे राजिव गांदी जीते थे, लेकिन उस समय जब सुप्रीम कोट का निर्नाई हुआ, पारलामेंट में वो भी हिमत नहीं कर पाए, और इस कारण से फिर कदम उनको पीछे हटाना पड़ा था, लेकिन देश के प्रधान मंत्री जब उन्नीस मे फिर से नरिंदर मोदी जी बने, तो इन्होंने तीन तलाग की फील को भी बारलामेंट से पारित करा दिया, आज मुश्लिम महिलाएं सम्मान के साथ, सर उठा करके, बाकी की तरह वो भी जीर है, तो यह अपने आप में बड़ी बात है, कोई छोटा मोटा ये काम नहीं है, आज भी हम सब लोग देखते हैं, देश की सुरच्छा के मामले में किस प्रकार से, अभी चायना के साथ ही जो इस्थिति है, वो किसी से छुपा हुआ नहीं, दुनिया बड़ी चिंतित है, कि भारत को एक ऐसे प्रधान मंत्री मिले हैं, जो कहते हैं, वो कर दिखाते हैं, ये भारत के इतिहास में पहली दब, और इसलिए आप देखते होंगे, चेन भी अपने, चेन की सेना भी अपने कदमों को पीछे हटने पर मस्पोर हुआ है, तो ये अगर संभव हो पाया है, तो देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदीजी के कुशन नेत्वित के कारण ही ये संभव हो पाया है, इसलिए मैं आप सब से कारा हूँ कि आज जो देश की आलत, देश की सुरच्छा उसको मस्पोर्थ किया है, और साथ ही देश में गाहों गरीब किसान इस लाउकडाउन के समय में भी जिस प्रकार से सरकार ने पहले गरीब कल्यान योजना के लिए ए एक लाग सत्तर हजार करोड की पैकेज की घोशना की, उसके बाद बीस लाग करोड की पैकेज की घोशना की, तक कि कोई लोग भूखे नहीं रहे, कोई भूखे नहीं मरे, छोड़े छोड़े जो द्योग बंद पड़े हुए थे, वो द्योग भी खोल पड़े, वो भी चल पड़े यानि कहें से किस प्रकार से देश के लिए चिंदित है वो किसी से चुपा हुआ नहीं है अगर इस काम को किसे ने किया तो देश की देश के सरकार ने पुधान मंत्री जी और आज भी आप देखते होंगे जारखन में भी आप देखिये यहां भी जितनी सारे काम चल रहे हैं भले आज ये सरकार कहती है हमने आज एक कॉंग्रेस के बड़े लीडर का हमने देखा कहता है कि खात सुरच्छा विदयक हमने पास किया इसलिए आनाज मिल रहा है इसलिए लोग धीर है हम उनको याद दिलाना चाहते हम जब केंदर में सरकार्ती अटल व्यारी बाज भीजी के नेत्वित में तो 2001 में इस योजना को उनने चालू किया था अरोज समय गरीबों के को राज 35 किलो अनाज उस समय मिल रहा था अंतो दे अन योजना के तहा 10 किलो अनाज फिरी में मिल रहा था गरीबों को तो ऐसा नहीं है बाद में उसको कानूनी रूप भले आपने दिया होगा यो भी ये सरकार ने दियोगी लेकिन उस योजना का सुवारम हमने तो अपने हाथों स किया है और उस समय घूंग घूंग करके 35 किलो अनाज लोगों को सही धन से मिले गरीबों को तो ये योजना तो उसी समय सरकार ने सुरू कर दी थी और इसलिए आज भी मैं देखा होगा इस लॉगडाउन के समय में भी तीन-तीन महिना का अग्रिम जिसको कहते हैं रासन भे वेवस्ता किसानों के खाते में पैसा वेजना तो ये आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं था पहले तो सरकारी कर परदान मंत्री पहले कहते थे क्या है आप सबको याद हो कि पैसे हम बेशते हैं तो घीशते घीशते वाँ 15 पैसे ही लोगों के जेव में पहुंचता है लेकिन द खाते में आप पहुंच रहे हैं चाहे वो किसानों के खाते में हो चाहे दिव्यांग के खाते में हो चाहे बुड़े बुजर्गों के खाते में हो चाहे वो जंधन योजना के खाते में हो वो पैसा कोई विशोली और कोई इधार उधर नहीं जा रहा है सीधे उनके खाते म कि हमें पैसे नहीं दे रहे हमने तो का कि भई आपको इतना मिला है कहां-कहां खर्च किये और किन-किन छेत्रों में खर्चा के लिए पैसे मांग रहे हैं थोड़ा ये तो बताओ हालत क्या है अस्पतालों के किसी से चुपा हुआ नहीं है जाज का क्या इस्तिती है इतनी दिनों से अवाज हम सब लोग उठाते हैं तो आज में कह रहा था कि सरकार किस प्रकार से यहां काम कर रही है और किन सरकार ने किस प्रकार से राज्यों को सहयोग कर रही है छोड़े आई द्यम्यों को सहयोक करेwarz नहीं वो किसी से चुपा हुआ नहीं है और आज पूरे देस में कि मजदूरों को भी लाने का किस प्रकार से काम किया वो भी किसी से चुपा हुआ नहीं है यह नहीं त्याओन मवजदुर तीन हजार 1240, 20 चलाए गई और जार्खंड को भी दिया गई और जार्खंड सरकार ने तो कोई लेने से ही इंकार कर दिया थे करनाटक से जब पिछले 8 तारिख से लेकर के 15 तारिख तक पृते एक दिन 2 चलाने के बात थे सरकार ने हाथ खड़े कर दी कि हम नहीं ले सकते इतनी लोगों को इतनी लोगों की देखवाल नहीं कर सकते हमने खुद मुख मंतरी से बात की वो फिर तयार नहीं हुए तो हम किसको यह करे देश के रेल मंतरी जिसे हमने बात की थी हमने कहा कि वही आप यहां दीजिए उदोने कहा कि हम तो देने के लिए तैयार है राज सरकार लेने को तैयार नहीं और इस कारण से मस्पूर हो करके लजार हो करके वीवश हो करके लोगों को पैदल आना पड़ बसों से लोग आए ट्रकों से लोग आए साइकिल से लोग आए, मौट साइकिल से लोग आए यानि जारखंड की लोगों में जो कस्ट हुआ, जो तकलीफ हुआ अगर सरकार चाहती हमने तो उस समय भी काये थे कि वे लोग भगदर नहीं मचेगी आप उनके लिए वहीं काम करिए जब यहां से आपसरों को भीजिए जो बड़े-बड़े महानागुरों में, मुंबई में, दिल्ली में हैदराबाद में, सूरत में लोग फशे हुए, बड़ी तदाद में लोग है वहाँ पर यहां से आपसरों को भीजिए वहाँ के परसासन से सहयोग ले करके कुछ आपसरों को न्यूक्त कर दिये, नौडर, मॉबाइल लंबर दे दिये, लेकिन उसमें भी लग नहीं रहा था, जगा जगा से मस्दूर ये कर रहे थे, कि हम लोग टेलिफॉन करते हैं, कोई उठाने वाला नहीं, वही सरकार चाहती, तो बाहर में भी जो लोग पड़े में, तो सरकार ने उसके लिए तो कुछ नहीं की, और इसलिए आज बहुत सारी लोग आए, ठीक है कुछ लोगों को उन्हों ने हवाय जाज से लाने की तोड़ा सा कोशेश किया, लेकिन उसके पीछे में उनका व्यक्तिकत नहीं, तो स्वार्थ चुपा हुआ था, सरकार के पास पैसा है, दो दिन पहले मैंने आखवार में पढ़ा, ये पैसे की रोने रोते, तो हालत क्या है, वीस हाजार करोर रुपए, यो ही बैंकों में पढ़ा हुआ है, या तरता, भी उस पैसे कोई कठा करो, और फिर विखास की काम में लगाओ उसको, ये क्या सोच ये पता नहीं, ये हालत है इस सरकार की, और इसलिए मैं कहा रहा हूँ, कि आज उसकी कोई कमी नहीं है, अब नहीं कहा कि आप इतनी लोगों को यहां रोजगार देना है, तो रोजगार की आउसर कैसे सरजित होगी, उसके लिए तो आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, त और इसलिए हमने बार-बार सरकार से का, वही आप दो-तीन काम तो करो, पहले बिजली की स्थिति को ठीक करो, पूरी प्रुदेश में बिजली की आलत खराब है, ट्रांसमिशन की सिस्टम को ठीक करो, वित्रन की वैवस्था को दुरूस्त करो, जगा-जगा पर ग्रीड बन बनाओ, पावर सावे स्टेशन बनाओ, जो कि विजली तो आज हम नेशनल ग्रीड से हम खरीते हैं, बाहर से हम खरीते हैं, लेकिन हमारी अगर संचारन की वैवस्था ठीक नहीं होगी, विजली 24 घंटा नहीं मिलेगी, तो फिर उद्योग धंदे भी नहीं बना सकते, फिर इस खेपी भी हम करते हैं, उस पादम भी करेंगे, तो उसका भी राख रखाव ठीक से नहीं हो पाएगा बिजली के बिना, कॉलिस टोरेज नहीं हो सकता है, तो किसानों को भी आनाज का दाम नहीं मिल सकता है, तो बेकारी और बेरोजगारी छोड़े उद्योग भी नहीं करना ही, कुछ समझ में नहीं आता है, इसलिए मैं आप सब लोगों शिका रहा हूं, कि हमें इस बात को ध्यान में रख करके, सरकार के उपलब धी कोई नहीं, के अंदर सरकार के सरीक उपलब धी कोई नहीं, आज जो इस राज़े की जो आवस सकता है, उस पर भी हम सब से निवेदन कर रहा हूं, और फिर प्रदान मंत्री जी ने कहा है, मंडरेगा में तो साथ हजार से और चालिस हजार करोड रोप्या देख करके, पुरे एक लाग करोड रोप्या के पुरे देश को दिया, सुबावी कह जार घंड को भी उसका हिस्सा मिलेगा, तो जितनी भ आपने देखा होगा, सरकार ने किया है, M.O. के, क्या करते है, बोडर रोड और्गनेजिशन से, कि लोगो जाएं काम करने में अच्छे काम किया है, मुक्मिंत्री जी ने, तो मैं ये कह रहा था कि जब लोगों को यहां काम नहीं मिलेगा, तो दिल्ली की और लोग बेंगलो और पूना के और लोग जाएंगे, हाइदरावाद सूरत के और लोग जाएंगे, तो आपने कहां कि वहां भी मजदूरों के लिए आप एक सुविधा केंद्र बनाईए, ताकि उनको कोई भी किसी परकार की तकलीफ हो, कठनाई हो, तो वहां लोग संपर्क कर सके वह अपने आपको आसाहय महसूस नहीं करे, इस काम को तो सरकार आसानी से कर सकती है, लेकिन थोड़ा उनको सोच होने चाहिए, भी हमें घरना पड़ेगा, हमें जरूरी है, यहां की आवास्ता को देख करके, इसलिए हमने कहां कि हम सब लोगों को सरकार को करने के लिए हमे मस्कूर करना है, यह तभी संभाव होगा, उसके लिए हम सब लोगों को संगटीत होना होगा, लोगों को भी संगटीत करना होगा, और इसलिए मैं आप सब लोगों से फिर से यही कहूंगा, कि अपनी जो यह जनसंपर का भियान है, उसको हमें घर घर तक पहुंचना, और घर घर तक अपनी पहुंचाना है, इनी सब्दों के साथ मैं अपनी बात को शमाप्त करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय जारकन, और भारत माता की जय, बहुत बहुत धन्यवाद, अधरनिय बाबुलाल मारंडी जी, मित्रों आप सबोंने अपने मुख्याती थी के सारगर्वित विजारों को सुना, अब सबा समाप्ती की ओर है, मैं पाटी के निता, अधरनिय योगिंद्र परताप सिंग जी से आगरा करूंगा,